खर चुटे बड़े अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हापुढ हलचल को और बेल आइकन दबाना ना हूले गरीबों के राशन पर डीलर का डाका नमस्कार मेरे नाम है ललित और आप देख रहे हैं हापुढ हलचल जनपत हापुढ में गरीबों के राशन पर डाका डालने वालों के विरुद कोई कारवाही ना होने सुनके होसले बुलंद होते नजर आ रहे हैं ऐसा है मामला बुद्धवार को सामने आया है जहां गरामीनों ने घोड़ा तांगे में राशन बेचने जा रहे है एक राशन डीलर को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया आपको बता दें कि जानगारी के अनुसार थाना हापुड देहात के गाउं सलाई में एक राशन डीलर चावलों के कटे भर कर तांगे में रखकर बेचने जा रहा था तब ही लोगों को शक होने पर उन्होंने राशन डीलर को पकड़ लिया और हंगामा करते हुए पुलिस को सौप दिया इस से पहले भी काफी बार यह राशन डीलर कम तोल वर राशन में गडबड़ी के आरोपों में सुर्ख्यों में आ चुका था लेकिन अधिकारियों की मिली भगत से कोई इस राशन डीलर का कुछ भी नहीं बिगाड पाता और आज भी गिरामीनों ने बताया की आपूर्ति भाग के अधिकारियों की मिली भगत से राशन डीलर राशन गरीबों को नाबाट कर या कम दे कर बचा राशन बाजार में अधिकतम मूलियों पर बेश देता है हालनकि अभी A.R.O. जगनाथ राणा ने मोके पर पहुंचकर जाच शुरू कर दी है जिसमें जाच के दोरान जगनाथ राणा ने बताया कि अभी राशन दुकान पर करीब 6 कुंटल 99 किलो गेहूं वे 4 कुंटल 68 किलो चावल कम मिले हैं जिसके अभी जाच की जा रही है इस बारे में गिरामीन क्या कहते हैं देखे जरा मेरा है तो आप तांगें रखे प्रूं से कहा रहा है खाल रहे हैं आपको दिखाते हैं कि इस बारे में तांगा चालक क्या कह रहा है। ऐसी ही तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ हम हैं हापुड शहर का नमबर वन न्यू चैनल हापुड हलचल नमस्कार